हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो बस इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के अपनी इस बेहतरीन वीडियो को। यहाँ पर ये किससे कह रही है कि मैं कार से ऑफिस जा रही हूँ। अब इसे बोलने के मैं तुम्हें दो अलग अलग तरीके बताऊँगा, अब इसे ध्यान से देखना है। यहाँ पर कह रही है कि मैं कार से ऑफिस जा रही हूँ। पिछली वीडियो हमने देखी थी कल की, उसके लास्ट में भी कुछ ऐसा ही सेंटेंस आया था। वहाँ पर वो कह रही थी कि मैं कार से लाइब्रेरी जा रही हूँ। यहाँ पर ये बता रही है कि मैं कार से ऑफिस जा रही हूँ। तो हम सबसे पहले तो इंग्लिश में बोलेंगे I am going to the office by car. बहुत सिंपल है, बिल्कुल सिंपल इंग्लिश है, कोई भी इसे ट्रांसलेट करके बोल सकता है। I am going to the office by car, यानी मैं कार के द्वारा ऑफिस जा रही हूँ, यानी कार में ऑफिस जा रही हूँ। I am going to the office by car. लेकिन जो मूवीज़ में जो अंग्रेज़ लोग यूज़ करते हैं ना, नेटिव लोग, वो इस तरीके से बोलते हैं I am driving to the office. वे बोलते नहीं है, कार का यूज़ ही नहीं करते, वे सिर्फ बोल देते हैं I am driving to the office. यहाँ पर हम बता रहे हैं कि I am driving to the office, यानी मैं ड्राइव करके ऑफिस जा रहा हूँ। कहने का मतलब है कि गाड़ी में जाऊँगा, कोई कार या कोई गाड़ी है, ड्राइव करके जाऊँगा। तो यहाँ पर कुछ लोग ऐसे बोलेंगे कि I am going to the office by car, लेकिन ज़्यादातर ऐसे बोला जाता है I am driving to the office. तुम कार में जा रहे हो लेकिन आप इस तरीके से बोलोगे I am driving to to the office, मैं कार से ऑफिस जा रही हूँ। यहाँ पर हम कार का जिक्र नहीं करेंगे। कुछ अगर हम एडवांस में देखें तो हम ऐसे बोलेंगे I am headed to the office in my car. I am headed यानी मैं ऑफिस की तरफ जा रहा हूँ कार में, इस तरीके से I am headed to the office in my car. लेकिन अगर आप मुझसे पूछोगे तीनों में सबसे बेटर कौन सा है तो मैं बोलूँगा यही है, I am driving to the office, मैं कार में ऑफिस जा रहा हूँ ड्राइव करके, यानी कार से। अब आगे किससे कह रही है कि जिस रेस्टोरेंट में तुम जा रही हो वो मेरे ऑफिस के रास्ते में ही पड़ता है। जिससे बात कर रही है वो किसी रेस्टोरेंट में जा रही है तो उससे कह रही है कि जिस रेस्टोरेंट में तुम जा रहे हो ना वो मेरे ऑफिस के रास्ते में ही पड़ता है। इंग्लिश में बोलेंगे the restaurant you are going to is right on the way to my office. The restaurant you are going to, यानी वो रेस्टोरेंट जिसमें तुम जा रही हो, the restaurant you are going to is right on the way to my office, वो बिल्कुल मेरे ऑफिस के रास्ते में ही है। या हम ऐसे बोल सकते हैं the restaurant you are planning to visit, यानी जिस रेस्टोरेंट में तुम जाने की प्लानिंग कर रहे हो ना, the restaurant you are planning to visit is situated, वो सिचुएटेड है यानी स्थित है ऑन the route, उस रोड पर, टू माई ऑफिस, जो मेरे ऑफिस का रूट है वो उसी रोड पर स्थित है वो ऑफिस जहाँ पर तुम जाने की प्लानिंग कर रहे हो जिस रेस्टोरेंट में। तो बता रही है कि the restaurant you are planning to visit is situated on the route to my office. कहने का इसका मतलब है कि जिस रास्ते से मैं जाऊंगी वो रेस्टोरेंट उसी रास्ते पर है। मैं ऑफिस जाते समय अक्सर उस रेस्टोरेंट में जाती हूँ। यहाँ पर बता रही है कि जब मैं ऑफिस जाती हूँ ना, अक्सर मैं उस रेस्टोरेंट में जाती हूँ। देखो मैंने याद हो तो तुम्हें तो पिछले कुछ वीडियो में मैंने बताया है, जब भी हम कहीं जाते हैं रास्ते में कुछ पड़ता है, अगर हम वहाँ होकर जाते हैं ना तो उसके लिए हम स्टॉप बाय का यूज़ करते हैं, स्टॉप बाय Phrasal verb. लेकिन बिना स्टॉप बाय के भी हम बना सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर ही कह रही है कि मैं ऑफिस जाते समय अक्सर उस रेस्टोरेंट में जाती हूँ। तो देखो यहाँ पर सिचुएशन वही है कि ऑफिस जा रही है, रास्ते में एक रेस्टोरेंट पड़ा, वहाँ हुआ रेस्टोरेंट में गई, इसने कुछ खाया पिया, फिर ऑफिस चली गई। तो यानी कि रास्ते में कुछ पड़ा, हम वहाँ से होके गए। या तो स्टॉप बाय का यूज़ करेंगे, या ऐसे बोलेंगे I often go to that restaurant when I am heading to the office. जब मैं ऑफिस की तरफ हेड करती हूँ ना, यानी ऑफिस की ओर जाती हूँ, ऑफिस जाती हूँ, तब मैं अक्सर, ऑफन का मतलब होता है अक्सर, उस रेस्टोरेंट में होकर जाती हूँ। I often go to the go to that restaurant, मैं अक्सर उस रेस्टोरेंट में जाती हूँ when I am heading to the office, जब मैं ऑफिस जा रही होती हूँ। या हम स्टॉप बाय का यूज़ करके बनाएंगे जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। I often stop by that restaurant when I am on my way to the office. I often, often का तो अक्सर यूज़ होगा। I often stop by that restaurant, मैं अक्सर उस रेस्टोरेंट में होकर जाती हूँ when I am on my way to the office, जब मैं ऑफिस जाती रहती हूँ, यानी ऑफिस के रास्ते में रहती हूँ। सच तो यह है कि मैंने कुछ महीने उस रेस्टोरेंट में वेटर के तौर पर काम भी किया है। बता रही है कि the truth is I have worked as a waiter at that restaurant for a few months. बता रही है कि अपनी, अब ये अपने पास्ट के बारे में बता रही है कि सच तो यह है कि मैंने उस रेस्टोरेंट में कुछ महीने वेटर के तौर पर भी काम किया है। The truth is I have worked as a waiter, यानी मैंने काम किया है वेटर के तौर पर। I have worked as a waiter at that restaurant, उस रेस्टोरेंट में फॉर अ फ्यू मंथ्स, कुछ महीनों के लिए। या हम इसे ऐसे बोलेंगे जैसे कि हम इंटरव्यू के दौरान बोलते हैं कि actually I have had a few months of experience working as a waiter at that restaurant. यहाँ पर हम इसे थोड़ा चेंज कर रहे हैं, बता रहे हैं कि एक्चुअली दरअसल या सच में I have had a few months of experience, मुझ पर कुछ महीनों का एक्सपीरियंस है working as a waiter, waiter के तौर पर काम करने का एट दैट रेस्टोरेंट, उस रेस्टोरेंट में। तो दोनों ही तरीके बहुत यूजफुल हैं, आप किसी का भी यूज़ कर सकते हो अगर ऐसी कोई सिचुएशन है। उस समय मैं कॉलेज में पढ़ा करती थी, जब इसने वहाँ पर वेटर के तौर पर काम किया उस समय की बात बता रही है, कह रही कि उस समय मैं कॉलेज में पढ़ा करती थी। तो या तो हम बोलेंगे at that time I use to study in college, या आप ऐसे बोल सकते हो कि in those times I was a student at the college, यानी उस समय मैं कॉलेज की स्टूडेंट थी जब ये वेटर के तौर पर काम कर रही है, जबकि बता रही है। दो तरीके से हम इसे बोलेंगे, एक तो हम कह सकते हैं in those time I was a student at the college, उस समय मैं कॉलेज के स्टूडेंट थी, या at that time I use to study in college, उस समय कॉलेज में पढ़ा करती थी। मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत थी इसलिए मैं पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रही थी। I needed some money so I was searching for a part time job. I needed some money so I was searching for a part time job. मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत थी इसलिए पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रही थी। हम ऐसे बोलेंगे due to financial need, financial need यानी पैसों की ज़रूरत थी। Due to financial need, due to का मतलब होता है कारण, यानी पैसों की ज़रूरत के कारण। Due to financial need I was seeking a part time job, मैं एक पार्ट टाइम जॉब की तलाश में थी। तो सीकिंग का भी यूज़ कर सकते हैं हम, I was seeking a part time job, मैं पार्ट टाइम जॉब की तलाश में थी ड्यू टू फाइनेंशियल नीड, पैसों की ज़रूरत के कारण। उन दिनों में यहाँ अकेली रहती थी, मेरा परिवार गांव में था। इंग्लिश में बोलेंगे back then I was studying here by myself as my family was in the village. तो हम बैक देन का यूज़ करेंगे। बैक देन का हम कब यूज़ करते हैं? जब हम पास्ट की बात करते हैं कि उन दिनों कुछ ऐसा हुआ करता था, उन दिनों कॉलेज के समय, तो बैक इन कॉलेज हम यूज़ करेंगे। लेकिन यहाँ पर हम बता रहे हैं कि बैक देन यानी उन दिनों, I was studying here by myself, मैं यहाँ अकेली पढ़ाई कर रही थी, as my family was in the village, जैसे कि मेरे परिवार गाँव में था, यानी मेरा परिवार गाँव में था, मैं अकेली पढ़ाई कर रही थी, अकेली पढ़ती थी। उन दिनों में यहाँ अकेली रहती थी, मेरा परिवार गांव में था। दूसरा तरीका से बोलने का है during those time, during those days. तो देखो यहाँ पर हम या तो बोलेंगे बैक देन। अगर आपकी इंग्लिश, मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आपकी इंग्लिश थोड़ी बेहतर है यानी आप काफ़ी टाइम से इंग्लिश सीख रहे हो तो आप बैक देन का यूज़ करना उन दिनों के लिए। लेकिन अगर आप शुरुआत में अभी इंग्लिश सीख ही रहे हो तो आपके लिए सबसे सिंपल यही है ड्यूरिंग दोज डेज। तो आप बोलोगे during those days I used to study here alone, उन दिनों में यहाँ अकेली पढ़ा करती थी, while my family was in the village, जो कि मेरी फैमिली गांव में थी। जब मुझे कोई नौकरी नहीं मिली तो मजबूरी में आकर उस रेस्टोरेंट में वेटर के तौर पर छः महीने काम किया। कह रही है कि ज़रूरत थी पैसों की, अकेली मैं यहाँ रहती थी, तो जब मुझे कोई नौकरी नहीं मिली तो मैंने मजबूरी में आकर उस रेस्टोरेंट में वेटर के तौर पर छः महीने काम किया। When I couldn't find a job I ended up working as a waiter. जब मुझे कोई जॉब मिली ही नहीं तो अंत में आके मैंने क्या किया कि वेटर के तौर पर काम किया। When I couldn't find a job I ended up working as a waiter at that restaurant, उस रेस्टोरेंट में फॉर सिक्स मंथ्स, छः महीने, out of necessity. Out of necessity यानी मजबूरी में आकर, ज़रूरत में आकर। लेकिन वहाँ काम करके मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। कह रही कि मैंने मजबूरी में काम किया वहाँ पर, लेकिन वहाँ काम करके मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। इंग्लिश में बोलेंगे however working there allowed me to learn a lot, क्योंकि वहाँ का माहौल ऐसा था कि इसे बहुत कुछ सीखने को मिला। जब तुम वेटर के तौर पर काम करते हो तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छी हो जाती है, जिससे कि आपके आगे जाके फ्यूचर में बहुत काम आती है। तो बता रही है कि however working there allowed me to learn a lot, लेकिन वहाँ काम करके मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। वेटर का काम करके मेरी कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी सुधर गई थी। Working as a waiter significantly improved my communication skills. Working as a waiter significantly improved my communication skills, यानी वेटर काम करके कम्युनिकेशन स्किल मेरी काफ़ी सुधर गई थी। हम ऐसे बोलेंगे being a waiter helped enhance my communication skills. Being a waiter help enhance my communication skills, यानी वेटर के काम करके मुझे क्या मिला, एज अ वेटर के तौर पर, बीइंग अ वेटर, वेटर होने के तौर पर मुझे मदद मिली अपनी कम्युनिकेशन को इन्हेंस करने की, यानी उसे सुधारने की, इम्प्रूव करने की। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। Thank you so much for watching this video friends.